नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में, जिसका नाम है Vkcvishu. अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो कृपया लाइक और सब्सक्राइब कर लें, और अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक भी कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है Language Across Curriculum, पाठ्यक्रम के तहत भाषा। इसमें हम आपको कुछ और पार्ट टू के कुछ और नए इम्पोर्टेंट question से मिलवाते हैं, जो कि पेपर में आने की संभावना बहुत ज़्यादा है। चलिए शुरू करते हैं। पाठ्यक्रम के तहत भाषा, हमारा पहला question है, निम्नलिखित में से कौन सा एक उदाहरण भाषिक बुद्धि वाले व्यक्ति को दर्शाता है? ऑप्शन एक, स्वर, राग और सुर के प्रति संवेदनशीलता। ऑप्शन दो, ध्यान देने और दूसरे से अंतर कर सकने की योग्यता। ऑप्शन तीन, तर्क की दीर्घ संख्याओं को संभाल सकने की योग्यता। ऑप्शन चार, शब्दों के अर्थ क्रम तथा भाषा के विविध प्रयोगों के प्रति संवेदनशीलता। तो दोस्तों, इसका सही जवाब अगर आपको पता है तो हमारे कमेंट सेक्शन में लिखें। वैसे इसका सही आंसर है ऑप्शन चार, शब्दों के अर्थ क्रम तथा भाषा के विविध प्रयोगों के प्रति संवेदनशीलता एक भाषी भाषिक बुद्धि वाले व्यक्ति को दर्शाता है। नेक्स्ट question है अपना, भारतीय समाज की बहुभाषिक विशेषता को डैश देखा जाना चाहिए। ऑप्शन एक, विद्यालय जीवन को समृद्ध बनाने के संसाधन के रूप में। ऑप्शन दो, विद्यार्थियों को सीखने के लिए अभिप्रेरित करने हेतु शिक्षक योग्यता की चुनौती के रूप में। ऑप्शन तीन, शिक्षार्थियों के लिए विद्यालय जीवन को एक जटिल अनुभव के रूप में बनाने के कारक के रूप में। या ऑप्शन चार, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में बाधा के रूप में। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन एक, विद्यालय जीवन को समृद्ध बनाने के संसाधन के रूप में एक समाज की बहुभाषिक विशेषता को देखा जाना चाहिए। नेक्स्ट question है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन भाषा के विचार के बारे में पियाजे और वाइगोत्स्की के दृष्टिकोण का सही वर्णन है? ऑप्शन एक, पियाजे के अनुसार विचार पहले जन्म लेता है और वाइगोत्स्की के अनुसार भाषा विचार पर भारी प्रभाव पड़ता है। ऑप्शन टू, वाइगोत्स्की के अनुसार पहले विचार जन्म लेता है और पियाजे के अनुसार भाषा का विचार पर भारी प्रभाव पड़ता है। ऑप्शन तीन, दोनों मानते हैं कि बच्चे की भाषा से विचार जन्म लेते हैं। या ऑप्शन चार, दोनों भाषा को बच्चों के विचारों से जन्म लेती हुई मानते हैं। इसका सही जवाब है ऑप्शन चार, दोनों भाषा को बच्चों के विचारों से जन्म लेती हुई मानते हैं। नेक्स्ट
नेक्स्ट question है, भाषा से संबंधित दिए गए निम्नलिखित प्रश्नों में से कौन सा एक गलत है? ऑप्शन एक, भाषा वाणी का एक स्वरूप है। ऑप्शन दो, भाषा हमारी बौद्धिक क्षमता को अभिव्यक्त करती है। ऑप्शन तीन, भाषा भावों एवं विचारों को अभिव्यक्त करने का माध्यम नहीं है। ऑप्शन चार, बच्चे अनुकरण के माध्यम से सीखते हैं। दोस्तों, इसका सही जवाब है ऑप्शन तीन, भाषा भावों एवं विचारों को अभिव्यक्त करने का माध्यम नहीं है।
नेक्स्ट question है, निम्नलिखित तरीका भाषा सीखने का साधन है। ऑप्शन एक, कहानी सुनाना। ऑप्शन दो, प्रश्नोत्तर के माध्यम से। ऑप्शन तीन, अनुकरण द्वारा। या ऑप्शन चार, उपरोक्त सभी। तो इसका आपको आंसर पता ही होगा, ऑप्शन चार, उपरोक्त सभी। कहानी सुनाना, प्रश्नोत्तर और अनुकरण द्वारा बच्चे भाषा सीखते हैं। नेक्स्ट question है, निम्नलिखित में से कौन सा कारक भाषा विकास को प्रभावित करता है? पहला स्वास्थ्य, दूसरा परिवार और आकार, तीसरा लिंग भिन्नता, चौथा परिपक्वता। आपके ऑप्शन है पहला और दूसरा स्वास्थ्य या परिवार का आकार, ऑप्शन दो तीसरा और चौथा लिंग भिन्नता और परिपक्वता, ऑप्शन तीन है दूसरा और तीसरा परिवार का आकार और लिंग भिन्नता, या ऑप्शन चार चारों। तो दोस्तों इसका सही जवाब है ऑप्शन चार, चारों सही हैं, ये भाषा विकास को प्रभावित करते हैं। नेक्स्ट question है, अंग्रेजी भाषा को हम देखते हैं। ऑप्शन एक सभ्य सभ्य समाज की भाषा के रूप में, ऑप्शन दो अंतर्राष्ट्रीय भाषा के रूप में, ऑप्शन तीन भारतीय संस्कृति को ख़त्म करने के रूप में, या ऑप्शन चार उपरोक्त सभी। दोस्तों इसका सही जवाब है क्योंकि अंग्रेजी जो है एक सभ्य समाज की भाषा भी कहलाती है आज के टाइम पे, अंतर्राष्ट्रीय भाषा का स्वरूप भी है और भारतीय संस्कृति को ख़त्म करने वाली भी मानी जाती है। तो ऑप्शन चार सही है। नेक्स्ट question है, भाषा और समाज के संबंध में से कौन सा सही नहीं है? ऑप्शन एक सामाजिक संरचना को प्रभावित नहीं करती, ऑप्शन दो सामाजिक संरचना भाषा को प्रभावित करती है, ऑप्शन तीन भाषा में हमारी समाज व संस्कृति विद्यमान होती है, या ऑप्शन चार उपरोक्त में से कोई नहीं। तो भाषा और समाज के संबंध में ये कथन सही नहीं है कि सामाजिक संरचना को प्रभावित नहीं करती, बिल्कुल प्रभावित करती है। भाषा जो है, भाषा से ही एक समाज का निर्माण होता है और भाषा समाज को प्रभावित भी करती है। नेक्स्ट question है, निम्नलिखित में से कौन सा भाषा पर आधारित भेदभाव नहीं है? ऑप्शन एक भाषा और लिंग आधारित भेदभाव, ऑप्शन दो भाषा की बहुरूपता का भेदभाव, ऑप्शन तीन भाषा और अल्पसंख्यक आधारित भेदभाव, ऑप्शन चार भाषा और निम्न वर्ण आधारित भेदभाव। तो कौन सी भाषा पर आधारित भेदभाव नहीं है?
तो ऑप्शन दो सही है, भाषा की बहुरूपता का भेदभाव।
नेक्स्ट question है, त्रिभाषा फॉर्मूला में कौन सी भाषा को शामिल किया गया था? ऑप्शन एक हिंदी अंग्रेजी उर्दू, ऑप्शन दो हिंदी पंजाबी अंग्रेजी, ऑप्शन तीन हिंदी अंग्रेजी और क्षेत्रीय भाषा, ऑप्शन चार हिंदी क्षेत्रीय भाषा और पंजाबी। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन तीन हिंदी अंग्रेजी और क्षेत्रीय भाषा को त्रि त्रिभाषा फार्मूला में लागू किया गया था।
नेक्स्ट question है, भाषा शिक्षण में दृश्य श्रव्य अनुदेशनात्मक सामग्री तथा साधनों की आवश्यकता है। ऑप्शन एक, प्रत्यक्ष अनुभव की प्राप्ति हेतु। ऑप्शन दो, शिक्षण सूत्रों का व्यवहारिक उपयोग हेतु। ऑप्शन तीन, उपरोक्त दोनों। या ऑप्शन चार, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन दो, शिक्षण सूत्रों का व्यवहारिक उपयोग हेतु भाषा शिक्षण में दृश्य श्रव्य अनुदेशनात्मक सामग्री तथा साधनों की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट question है, पाठ्यक्रम निर्माण के सिद्धांत में से नहीं है। ऑप्शन एक, भाषा निर्माण का सिद्धांत। ऑप्शन दो, क्रियाशीलता का सिद्धांत। ऑप्शन तीन, वातावरण के साथ एकीकरण का सिद्धांत। या ऑप्शन चार, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही जवाब है ऑप्शन चार, उपरोक्त में से कोई नहीं। नेक्स्ट question है, बच्चों के सशक्त लेखन क्षमता का परिचायक है। ऑप्शन एक, मौलिक विचार। ऑप्शन दो, अलंकारिक भाषा। ऑप्शन तीन, सुंदर लिखावट। ऑप्शन चार, सशक्त वाक्य विन्यास। तो इसका सही जवाब है सशक्त लेखन क्षमता का परिचायक है मौलिक विचार। नेक्स्ट question है, भाषा नियमों द्वारा नियंत्रित डैश का माध्यम भर नहीं है, बल्कि यह हमारी सोच को भी निर्मित करता है। ऑप्शन एक, सौंदर्य बोध। ऑप्शन दो, संस्कृति। ऑप्शन तीन, संप्रेषण। या ऑप्शन चार, कला। तो इसका सही जवाब है संप्रेषण। भाषा नियमों द्वारा नियंत्रित संप्रेषण का माध्यम भर नहीं है, बल्कि यह हमारी सोच को भी निर्मित करता है। नेक्स्ट question है, भाषा अर्जित करने की स्थिति में बच्चे ऑप्शन एक, भाषिक नियमों को स्वाभाविक रूप से रटते हैं। ऑप्शन दो, कोई त्रुटि नहीं करते। ऑप्शन तीन, अधिकतर त्रुटियां ही करते हैं। या ऑप्शन चार, भाषिक नियमों को स्वाभाविक रूप से ग्रहण करते हैं। तो ऑप्शन चार सही है। भाषा अर्जित करते समय बच्चे जो होते हैं वो भाषिक नियमों को स्वाभाविक रूप से ग्रहण करते हैं। नेक्स्ट question है, द्वितीय भाषा सीखने के संदर्भ में सबसे कम महत्वपूर्ण है। ऑप्शन एक, अभिभावक से प्राप्त प्रोत्साहन। ऑप्शन दो, भाषा की परीक्षा। ऑप्शन तीन, अभिवृत्ति। या ऑप्शन चार, शिक्षक का रवैया। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन दो, भाषा की परीक्षा, जो है द्वितीय भाषा सीखने के संदर्भ में सबसे कम महत्वपूर्ण है।
तो दोस्तों, हमारी आज की क्लास यहीं समाप्त होती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक, शेयर और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।